हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संजय sankhyan और आप देख रहे हैं H V notifications by sankhyan। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश के फाइनेंस डिपार्टमेंट ने 10 जून 2024 को एक नोटिफिकेशन जारी की थी, जिसमें जितने भी हिमाचल प्रदेश के सरकारी विभागों में कर्मचारी हैं, अगर वो कॉन्ट्रेक्चुअल सर्विस के बाद रेगुलर हुए हैं तो ये जो कॉन्ट्रेक्चुअल सर्विस का पीरियड है इसको जो as per honourable supreme court के डायरेक्शन पे इसको qualify for the purpose of pension and pensionary benefit count करने के लिए उन्होंने ऑप्शन मेमोरेंडम जारी किया था। और इसमें इन्होंने ऑप्शन दी थी कि इट इज़ ऑप्शनल, अगर कर्मचारी अपने कॉन्ट्रेक्चुअल पीरियड को क्वालिफाई कराना चाहता है तो वो ऑप्शन दे सकता है। अभी भी इसमें कुछ एक, हालाँकि मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाई थी और इसमें जो आपकी छोटी छोटी क्वेरीज थी कि क्या कॉन्ट्रेक्चुअल ही होगा या मान लीजिए कोई कोई डेली वेजर था उसके बाद रेगुलर हुआ तो क्या वो पीरियड काउंट होगा। तो देखिए सिंपल शब्दों में अगर मैं आपके साथ डिस्कस करूं कि अगर मान लीजिए पहले पहले कॉन्ट्रैक्ट की सर्विस हो, उसके बाद रेगुलर हुआ है, तभी वो इस ये जो लेटर है इसके तहत जो है वो अपनी पीरियड को क्वालिफाई कर सकता है। दूसरी बात, जैसे मान लीजिए कोई डेली वेजर था, डेली वेजर के बाद वो अगर रेगुलर हुआ है तो वो इसके लिए इस ऑप्शन के तहत जो वो ऑप्शन नहीं दे सकता और उसकी एक जो डेली वेजर का पीरियड है वो क्वालिफाई नहीं हो सकता। तीसरी बात, कुछ एक किसी और माध्यम से वो रेगुलर हुए हैं तो देखिए सिंपल शब्दों में यहाँ बताया गया है, ये जो देखिए इसमें पॉइंट नंबर तीन में बताया कि ये जो जितनी भी अपॉइंटमेंट है पहले कॉन्ट्रैक्ट में होनी चाहिए, उसके बाद कॉन्ट्रेक्चुअल पीरियड के बाद ये रेगुलर होना चाहिए, तभी ऐसे ही सिर्फ कर्मचारी जो है वो अपने पीरियड को क्वालिफाई करा सकते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन ये आ रहा है बार बार कि क्या जो अभी कॉन्ट्रेक्चुअल में है और जिन्होंने अगले महीने रेगुलर होना है, तो या मान लीजिए अगस्त अक्टूबर में रेगुलर होना है, तो क्या वो भी इस ऑप्शन के तहत जो वो फॉर्म भर सकते हैं? देखिए मैं आपके साथ अभी डिस्कस कर रहा हूँ। इसमें ये जो पॉइंट नंबर तीन है इस लेटर का, इसमें क्लियरली बोला है the counting of contract service for pensionary benefit shall be subject to the condition that contractual service of the government servant जो वॉज और is followed by the regular appointment on same post. Means इसका मतलब ये हुआ कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज है पहले कॉन्ट्रैक्ट में होना चाहिए, उसके बाद रेगुलर होना चाहिए। तो यहाँ से तो क्लियर हो रहा है कि मींस सिर्फ अगर कोई अभी कॉन्ट्रैक्ट में है तो वो इस ऑप्शन को नहीं भर सकता। तो अगली बात आ रही है कि क्या अभी जो कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉइज़ हैं क्या वो ऑटोमेटिकली बाद में जब रेगुलर होंगे तो क्या वो इस ऑटोमेटिकली उनका पीरियड काउंट हो जाएगा? तो देखिए वो अभी गवर्नमेंट ने इसमें इस लेटर में क्लियर नहीं किया है। हालांकि अगली बात आती है कि क्या जैसे मान लीजिए अगले महीने कोई रेगुलर हो रहे हैं तो क्या वो भी ऑप्शन दे सकते हैं या क्या वो इस फॉर्म को भर सकते हैं? तो देखिए इस लेटर के ये पॉइंट नंबर जो फाइव है, इसमें बड़ा क्लियर बताया कि ये जो ऑप्शन है ना, जिस दिन लेटर इशू हुआ था, दस जून को लेटर इशू हुआ था, इसके within one month one month means ये नौ तारीख को uh, से पहले पहले ही ऑप्शन दे पाएँगे। अगर मान लीजिए उसके बाद कोई ऑप्शन देता है तो वो ऑप्शन जो है वो उनकी कंसिडर नहीं की जाएगी। और ऑप्शन के लिए इन्होंने फॉर्म नंबर वन दिया है, मैंने बता दिया था कि उस फॉर्म को कैसे भरना है। अगर आपकी अभी भी कोई क्वेरी है तो कुछ मैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, मैं कोशिश करूंगा उसका भी रिप्लाई देने के लिए। तो अच्छ, अच्छी बात यह है कि आप लोग अगर ऑप्शन देना चाहते हैं तो एक दो दिन बचे हैं सिर्फ, तो ऑप्शन दे दीजिए, क्योंकि नौ तारीख के बाद जो है वो ऑप्शन आपकी डिपार्टमेंट जो है वो नहीं लेगा। इन्हीं शब्दों के साथ अगर नए नए जुड़े हैं तो मेरे चैनल का नाम है H P notification by sankhyan, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि एम्प्लॉय से रिलेटेड ढेरों वीडियो आपको यहाँ पे मिलने वाली हैं।